हेलो फ्रेंड्स, मेरे दारू पीने वाले दोस्तों के लिए ये आज की वीडियो है और खुशखबरी, Alcohol पीने वाले ज़्यादा जीते हैं, लंबे टाइम सेक्स करते हैं, इरेक्शन बेटर रहता है, डायबिटीज़ नहीं होती, हार्ट अच्छा रहता है। तो Alcohol को मुफ्त में बदनाम कर रहे हैं, Alcohol तो एक्चुअली हेल्दी है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आजकल स्टडीज़ कह रही है, पबमेड, वेब एमडी, जितनी भी इंटरनेट पर रिसर्च है, मेडिकल जर्नल्स है, मेडिकल मैनुअल्स है, हर जर्नल हर मैनुअल बोलती है कि मॉडरेट अमाउंट में शराब पीने वाले हेल्दी रहते हैं, हार्ट ठीक रहता है, पेनिस बढ़िया काम करता है और इरेक्शन अच्छा रहता है। मैं Alcohol प्रमोट नहीं करता, ना मैं खुद Alcohol पीता हूँ और ना मैं चाहता हूँ कि आप Alcohol पियो, पर मेरे बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो शराब पीते हैं, जो Alcohol का सेवन करते हैं और कई बार मेरे क्लिनिक पे आके पूछते हैं कि क्या सर मैं Alcohol ले सकता हूँ और क्या Alcohol लेने से मुझे Erectile dysfunction तो नहीं हो जाएगा। तो ये वीडियो आज उनके लिए है। इस वीडियो में हम बताएंगे कि कितना Alcohol सेफ़ है, Alcohol लेना फ़ायदेमंद है या नहीं है, और अगर Alcohol से फ़ायदा हो रहा है तो वो फ़ायदा क्यों होता है, ऐसा क्या है Alcohol में जिससे आदमी लंबा जी रहा है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कीजिएगा और सबसे पहले हम बात करेंगे कि Alcohol से फ़ायदा होता है। Alcohol पीने वाले मरीज़ों में इरेक्शन बेटर रहता है, timing अच्छी रहती है, हार्डनेस बेटर रहती है। और ये पता लगा एक स्टडी में जिसको बोलते हैं Western Australia Men's Health Study. Australia जानते हैं सब लोग बियर पीते हैं। इस ऑस्ट्रेलिया में एक स्टडी हुई, 4000 आदमियों में उन्होंने क्वेश्चन पूछा कि आप कितनी Alcohol पीते हैं और आपकी सेक्स लाइफ कैसी है। उनमें बूढ़े भी थे, जवान भी थे, मोटे भी थे, पतले भी थे, स्मोकर्स भी थे, नॉन स्मोकर्स भी थे। और पता लगा कि जो लोग मॉडरेट क्वांटिटी में Alcohol रेगुलर लेते हैं उनके अंदर हार्ट डिजीज़ भी कम है, डायबिटीज़ भी कम है, इरेक्शन भी अच्छा है, सेक्स भी अच्छा होता है और सेक्स में दिक्कत, Erectile dysfunction डेवलप करने में 30% लेस, मतलब ऑलमोस्ट 1/3 मॉडरेट Alcohol पीने वाले हेल्दी निकले। तो इसको बोलते हैं फ्रेंच पैराडॉक्स। आप कभी फ्रांस गए हैं मुझे पता नहीं, मैं तो नहीं गया, पर हाँ फ्रेंच लोग फेमस है, फ्रेंच किसके लिए और फ्रेंच वाइन के लिए। और आप जानते हैं कि फ्रेंच लोग ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, एक्सरसाइज भी नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा मीट भी खाते हैं, पर वो एक चीज़ ऐसी पीते हैं जो ज़्यादातर दुनिया में लोग नहीं पीते हैं, वो है red wine. और red wine पीने वालों के अंदर डेथ रेट सबसे लो है, सबसे ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी देखी जाती है। तो इसको बोलते हैं फ्रेंच पैराडॉक्स की ऐसी कम्युनिटी जो एक्सरसाइज नहीं करती और स्मोकिंग भी करती है और उसमें सेक्स लाइफ बेटर है। तो ये पता लगा कि ये जो है ये Alcohol के रेगुलर intake से होता है और Alcohol का रेगुलर intake कितना होना चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर आप एक तरफ तो बनाए कि एक आदमी में कितना सेक्स हो रहा है और एक तरफ बनाए कि कितनी क्वांटिटी पी रहा है, तो Alcohol में एक जे शेप्ड कर्व बनता है। जे शेप्ड कर्व का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि एक मॉडरेट क्वांटिटी के अंदर सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, पर अगर इससे ज़्यादा एक्सीड करे, अगर आप इससे ज़्यादा Alcohol लेंगे तो आपके अंदर बेनिफिट कम होता चले जाएगा। और अगर इस वाले पार्ट में आ गए जहाँ आप Alcohol बहुत ज़्यादा पी रहे हैं, तो आप में एक कंडीशन डेवलप होगी जिसको बोलते हैं व्हिस्की डिक। व्हिस्की डिक मतलब क्या हुआ? व्हिस्की डिक मतलब ये हुआ कि आपने इतनी दारू नहीं पीनी कि आपका खड़ा होना ही बंद हो जाए। तो व्हिस्की डिक बेसिकली अल्कोहलिक्स में जो लोग रोज़ का क्वार्टर पीते हैं, जो लोग ज़्यादा अल्कोहलिज्म करते हैं, उनमें डेवलप होता है। पर अगर आप सोशल ड्रिंकर है या मॉडरेट क्वांटिटी में Alcohol ले रहे हैं तो आपको एक्चुअली सेक्स में बेनिफिट मिलेगा। क्या बेनिफिट मिलेगा? आपका लिबिडो बढ़ेगा, लिबिडो मतलब डिज़ायर बढ़ेगी, आपका timing बढ़ेगा, आपकी हार्डनेस बढ़ेगी। बहुत पेशेंट आगे बोलते हैं कि सर जिस दिन Alcohol पीते हैं उस दिन तो बहुत अच्छा सेक्स होता है, और जिस दिन Alcohol नहीं पीते उस दिन परेशान रहते हैं। तो Alcohol में ऐसा क्या है, Alcohol में ऐसा क्या है जिससे पेनिस में इतना बेनिफिट मिल रहा है? तो सबसे पहले जानेंगे कि Alcohol कितनी, मॉडरेट क्वांटिटी मतलब कितनी। तो जो मेडिकल टेक्स्ट बुक्स है और जो हमारी किताबें हैं या जो मेडिकल रिसर्च है वो बताती है कि अगर आप बियर पी रहे हैं तो दो से तीन बियर, कौन सी, छोटा ही बोलूँगा। अगर आप व्हिस्की पीते हैं तो साठ एम एल मतलब दो पैग, और अगर आप वाइन पीते हैं तो दो से तीन ग्लास red wine. इतनी Alcohol अगर आप लेते हैं, रेगुलर भी लेते हैं, हफ्ते में चार बार लेते हैं, तो इतनी Alcohol आपके हार्ट के लिए, आपकी बॉडी के लिए हेल्दी है। पर कौन सी सबसे बेस्ट तो वाइन है। वाइन मतलब जो ग्रेप से बनती है वाइन। वाइन के बाद आती है व्हिस्की और व्हिस्की के बाद आती है बियर। सबसे ख़राब चीज़ बियर है। क्यों? क्योंकि बियर में कार्बोहाइड्रेट कंटेंट बहुत हाई होता है, शुगर डिस्टर्ब करती है और बियर नॉर्मली आदमी बहुत ज़्यादा पी लेता है। वाइन सबसे हेल्दी में मानी जाती है क्योंकि वाइन, red wine में एक्चुअली जो ग्रेप्स है उसके अंदर ही बेनिफिट मिलता है और बीच में आती है हमारी व्हिस्की। आप मुझसे पूछना मत आप कमेंट्स में हर डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स और कौन सी व्हिस्की, कौन सी वाइन, वाइट, रेड, मैं नहीं पीता और ना मुझे इनके बारे में इतना आइडिया है। पर हाँ, मेरे पेशेंट्स आते हैं, उनसे पूछने पे और रिसर्च में ये चीज़ें आई है सामने। पर कॉशन, ये सब तब अलाउड है अगर आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में है, आप एक्सरसाइज करते हो और आपकी डाइट ठीक है। अगर आप Alcohol के साथ में भारी चखने, बहुत सारा फ्राइड और एक्सरसाइज करते नहीं हो, दारू पी रोज़ पी रहे हो, उसके बाद आप मॉर्निंग वॉक नहीं करते हो, लेट उठते हो, अपने काम पे ध्यान नहीं दे पा रहे हो, आपकी शुगर अनकंट्रोल्ड है, बीपी अनकंट्रोल्ड है, तो आप बीमार पड़ोगे। और अगर आप बहुत ज़्यादा Alcohol पीते हो जिससे आपका लिवर सड़ जाएगा, ख़राब हो जाएगा, एब्सेस बन जाएगा, तो भी आप बीमार पड़ोगे। तो Alcohol मॉडरेट क्वांटिटी में, ये तो गाइडलाइन है, ऐसा नहीं कि इतनी पीनी है, इससे कम ही पियोगे तो भी आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। कैसे मिलता है Alcohol का benefit? Why does alcohol work? Alcohol क्यों काम करती है? Alcohol के कुछ बेनिफिट्स है। सबसे इंपॉर्टेंट है, Alcohol एक न्यूरोसेडेटिव है। जब आदमी शराब पीता है तो वो रिलैक्स फील करता है, उसकी बॉडी में जो कॉर्टिसोल लेवल्स है, स्ट्रेस हार्मोन के लेवल्स है, anxiety लेवल्स है, वो कम हो जाते हैं। जो डर है, इनहिबिशंस है, वो ख़त्म हो जाती है। बॉडी में एक गर्मी सी रहती है, वार्मथ लगता है, इच्छा होती है। जो सप्रेस्ड डिज़ायर्स है, जो वो नॉर्मली नहीं एक्सप्रेस कर पाता, मरीज एक्सप्रेस कर लेता है। तो कई Alcohol पीने के बाद मरीज़ के रिफ्लेक्सेस खुल जाते हैं और थोड़ी Alcohol लेने के बाद मरीज़ या जो पेशेंट नहीं, आदमी जनरली, उसको लगता है कि मैं राजा हूँ, और राजा आदमी फिर राजा आदमी की तरह सेक्स भी करते हैं। और कई बार हार्डनेस बढ़ जाती है, timing बढ़ जाती है। तो Alcohol का जो सेडेटिव इफेक्ट है ब्रेन पे फुल्ली स्टडीड नहीं है, पर हाँ मॉडरेट क्वांटिटी में Alcohol एक्चुअली आपकी anxiety कम करके आपसे वो काम भी करवा देता है जो आप नॉर्मली नहीं कर पाते। हो सकता है वो बहुत सुंदर लड़की हो जिससे आप बात नहीं कर पाते, आप उससे बात कर लेते हो, आप अपने आप को सक्सेसफुल महसूस करते हो, आप में वो कॉम्प्लेक्सेस है तो ख़त्म हो जाते हैं, इन्फीरियरिटी पीछे हट जाती है, तो Alcohol के बेनिफिट्स मिलते हैं। और ये सेडेटिव इफेक्ट आपके timing में हेल्प करते हैं। कई मरीज़ जो बहुत सीवियर प्रीमेच्योर इजैकुलेशन के शिकार है, जिनसे स्पर्म रुकता ही नहीं है, वो Alcohol लेने के बाद कई बार बहुत अच्छा timing एंजॉय करते हैं। सेकेंड बेनिफिट है कार्बोहाइड्रेट। Alcohol देखा जाए तो बेसिकली कार्बोहाइड्रेट है या चीनी है, या इसके अंदर जो है प्रोटीन होता नहीं, फैट होता नहीं, तो कार्बोहाइड्रेट है प्योर, तो ये एकदम एनर्जी बूस्ट देता है। देखा था ऐड आपने ग्लूकॉन डी का, ग्लूकॉन डी पिया और आदमी एकदम रनिंग करने चले गया। उसी तरह जो Alcohol है वो बेसिकली कार्बोहाइड्रेट है, तो इमीडिएट एनर्जी रश देता है। वो एनर्जी रश जो है, कार्बोहाइड्रेट्स जो है, वो आपको फील गुड कराते हैं, आपकी बॉडी में ग्लाइकोजन रिजर्व बनाते हैं, आपको एक्टिविटीज़ करने की एनर्जी देते हैं। और सेक्स, सेक्स तो एक्चुअली सेक्स में एक्स क्या है, एक्सरसाइज। तो अच्छा सेक्स एक अच्छी एक्सरसाइज है। अगर आप अच्छी एक्सरसाइज कर सकते हो तो आप अच्छा सेक्स भी कर सकते हो। थर्ड, वेसोडायलेटेशन। वेसोडायलेटेशन मतलब एनओ, जो काम तडालाफिल करती है। अब तो सब लोग जान गए हो तडालाफिल को, तडालाफिल तो मैंने इतनी फेमस कर दी इस टाइम इंडिया में। जो काम तडालाफिल करती है एनओ बढ़ा के, वो सेम काम Alcohol करती है। Alcohol बॉडी के सारे आर्टरीज खोल देती है, इसीलिए Alcohol पीने के बाद एकदम पसीना आता है, लालपन आ जाता है, आर्टरीज खुल जाती है, लगता है कि शरीर में गर्मी आ गई, क्योंकि Alcohol आपके शरीर की जितनी बंद नसें हैं उनको खोलता है। और खोलने की वजह से जो पेनिस में भी क्या है, पेनिस भी ब्लड सप्लाई है, ब्लड वेसल है, बढ़िया खून जाएगा। फिर cardiac health, Alcohol का जो है एक बहुत अच्छा रोल है हार्ट पे। तो जो आपका हार्ट है, Alcohol उसको हेल्दी रखता है, इसके अंदर की जो रुकावट है उसे खोलता है, इसके अंदर की जो कोलेस्ट्रॉल है उसको, जो हेल्दी कोलेस्ट्रॉल है उसको बढ़ाता है। और अगर आपका हार्ट हेल्दी है तो ऑब्वियसली हार्ट हेल्दी है तो पंप भी ज़्यादा करेगा, तो आपके पेनिस में ब्लड सप्लाई भी ज़्यादा जाएगी, आपको एक अच्छे इरेक्शन की, एक अच्छी सेक्स की अनुभूति रहेगी। और last but not the least, antioxidants. तो जो ये अच्छी क्वालिटी बियर का तो मैं कह नहीं सकता, बियर तो मोलासिस है, पर जो अच्छी क्वालिटी की व्हिस्की है, अगर आप सिंगल स्कॉच या आप हाई क्वालिटी व्हिस्की पीते हो या आप हाई क्वालिटी वाइन पीते हो, तो इनके अंदर होते हैं एंटीऑक्सीडेंट। जैसे वाइन में ग्रेप के होते हैं रेस्वेराट्रॉल वगैरह, तो ये एंटीऑक्सीडेंट जाके आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन बूस्ट करते हैं, टेस्टिकुलर हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं, आपकी बॉडी के अंदर जो डैमेजेस है उसको इम्प्रूव करते हैं, तो उसके अंदर भी आपको बेनिफिट मिलता है। पर फिर कॉशन, डायबिटीज़, एक्सरसाइज, डाइट, स्मोकिंग साथ में करनी नहीं, कई लोग हैं Alcohol के साथ में स्मोकिंग भी करते हैं, सुट्टे का नशा मिला के डबल एंजॉय करते हैं, वो सब चीज़ें आपके ऊपर है, वो मैं आपको ना सपोर्ट करता हूँ ना उसको रिपोर्ट करता हूँ। पर मॉडरेट क्वांटिटी में Alcohol एक्चुअली आपकी सेक्सुअल हेल्थ के लिए बेटर है। अगर आप P M E E D का इलाज करा रहे हैं और Alcohol यूज़ करते हैं तो अपनी क्वांटिटी को कम कीजिए, ठीक रखिए, ले सकते हैं। Alcohol के साथ सेफ दवाइयाँ हैं पर कुछ गैप रखेंगे तो अच्छा है। Alcohol के साथ में आप बहुत ज़्यादा हैवी खाना मत मिक्स कीजिए, तो हो सकता है कि आपको Alcohol लेने से आपकी सेक्स लाइफ अच्छी रहे। तो मेरे पीने वाले दोस्तों को आज मिल गया एक और नया बहाना फ्राइडे नाइट एंजॉय करने का। और जो नहीं पीते हैं प्लीज़ डोंट ट्राई, नहीं पियोगे तो भी चलता है, दुनिया में पीना सब कुछ नहीं है। पर yes, if you take moderate alcohol quantity it is okay, it is medically researched. बाकी मेरे पे मत चढ़ना, don't fight with me, it is in literature, you can go and read it. And if you like the content, अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ इस कंटेंट को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, कंटेंट को लाइक कीजिए, हो सकता है आपके फ्रेंड्स की हेल्प हो जाए और आप तक तो अच्छी नॉलेज आती रहेगी। Thank you friends, take care, bye.